Hello friends, मैं Dr.Jagjeet Singh अपने चैनल के द्वारा आप सब लोगों को जो है दिल के दौरे के बारे में बताऊंगा कि दिल का दौरा कैसे होता है, उसके अंदर क्या मैकेनिज़्म लगा हुआ है और किस तरीके से दिल का दौरा शुरू होता है और कितने लोग हर साल दिल के दौरे से मरते हैं और उस चीज़ को मैनेज कैसे किया जाएगा, कैसे हम उससे बच सकते हैं और किस तरीके से हमको अपनी लाइफस्टाइल को मॉडिफाई करना चाहिए। आज ये सब जो है बातें हम इस वीडियो के द्वारा आपको बताएंगे। और आपको जो है ये वीडियो अच्छी लगी तो शेयर करना, सब्सक्राइब करना और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाना। तो शुरू करते हैं आज हम दिल के दौरे के बारे में। दिल का दौरा कैसे होता है। जैसे हमने कोई पाइप देखा है, पाइप के थ्रू जैसे पानी जाता है, वैसे ही हमारे दिल के अंदर जो है पाइप बनी हुई है, बहुत सी पाइपलाइनें बनी हुई है, जिसको हम बोलते हैं कोरोनरी आर्टरीज। इन आर्टरीज के थ्रू खून जो है रेगुलरली चलता रहता है, जाता रहता है और वो जो है हार्ट के मसल को सप्लाई करता है। जो इंसान ज़्यादा तला हुआ खाना खाता है या जिसके अंदर सैचुरेटेड फैट्स ज़्यादा हैं या ट्रांस फैट्स ज़्यादा है, LDL का लेवल ज़्यादा है ब्लड के अंदर, तो उस आर्टरी के अंदर जो है ब्लॉकेज बनने शुरू हो जाते हैं और वो ब्लॉकेज को हम जो बोलते हैं कोरोनरी थ्रोम्बस बोलते हैं। जब ये ब्लॉकेज आर्टरी के अंदर बनना शुरू हो जाता है, धीरे धीरे जो है खून का जो संचार होता है आर्टरी के थ्रू वो धीरे धीरे कम हो जाता है और खून जो है मांसपेशियों को हार्ट के अंदर मिलना बंद हो जाता है और उसकी वजह से जो है दिल का दौरा पड़ता है। तो ये जो है मैकेनिज़्म है किस तरीके से जो है दिल का दौरा पड़ता है। अब आज आगे हम बात करेंगे किस तरीके के, किस प्रकार के जो है दिल के दौरे होते हैं। एक बोलते हैं हम silent myocardial infarction. Silent myocardial infarction में क्या हो रहा है कि पेशेंट के अंदर कोई सिम्टम नहीं दिखाई देता है, उसको कोई चेस्ट में पेन नहीं होता है, सांस लेने की तकलीफ़ नहीं होती है, कोई चक्कर नहीं आता है, कोई उसका कॉन्शियसनेस लॉस नहीं होता है, कुछ नहीं होता, पर सडनली जो है एक दिन उसको heart attack होता है।
तो उसको हम बोलते हैं साइलेंट heart attack. अब 24 से 60% लोगों में जो है ये साइलेंट heart attack बहुत कॉमनली दिखाई देता है। और ये जो स्टैटिस्टिक्स मैं बता रहा हूँ ये पूरे दुनिया के बारे में बता रहा हूँ, इंडिया के बारे में भी है पर दुनिया के बारे में भी बता रहा हूँ, जिससे जो है आपको समझ आए कि हार्ट की बीमारी, दिल का दौरा किस तरीके से हमको इससे बचना चाहिए। अब बात करते हैं कुछ जेनेटिक फैक्टर्स के बारे में, किस तरीके से जो है दिल का दौरा पड़ता है। कुछ जीन्स होते हैं हमारे हार्ट के सेल के अंदर, वो जो जीन्स हैं वो कुछ नामों से माने जाते हैं। साइंटिस्टों ने कुछ नाम रखे हैं उन जीन्स के, जैसे कि PCSK9, Adam gene और SOT1 gene, factor 1 gene, इस प्रकार के जीन्स हैं। तो ये जो जीन्स हैं ये जो है जैसे ही तुम्हारे ऑफस्प्रिंग में ट्रांसफॉर्म होते हैं, धीरे धीरे वो डोमिनेंट होते हैं और उस तरीके से जो है दिल का दौरा पड़ता है। इसको हम बोलते हैं फेमिलियल myocardial infarction या फेमिलियल प्रकार का heart attack हुआ। तो जैसे एक फैमिली में 4-5 लोग हैं, एक बाप है, बच्चे में भी जो है बाप को दिल का दौरा पड़ा तो बच्चे को भी पड़ सकता है या उसकी बेटी को भी पड़ सकता है। सो उस तरीके का जो फेमिलियल फॉर्म है वो भी जो है हम आज बात कर रहे हैं उस बारे में। अब हम बात करते हैं कि heart attack ECG पे कैसे देख सकते हैं। मान लो कि ECG पे एक ST segment होती है, अगर वो बढ़ी हुई है, वो एलिवेटेड है, 2 mm से ज़्यादा है या 1.5 mm से ज़्यादा है, आदमियों में या पुरुषों में जो है वो 2 mm से ज़्यादा होती है और औरतों में जो है 1 mm से ज़्यादा होती है। तो अगर ये ST elevation दिखाई दे रहा है तो उसको भी हम जो है heart attack मान के चलेंगे और उसको भी जो है हमको मैनेज करना है, वो भी जो है मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। अब देखिए, जिसको दिल का दौरा पड़ा हुआ है वो ब्लड पंप नहीं कर सकता है किसी भी ऑर्गन्स को, ना किडनी को खून जा सकता है, ना लिवर को जा सकता है, ना स्प्लीन को जा सकता है, ना गाल ब्लैडर को खून जा सकता है, ना फेफड़ों को खून जा सकता है, कोई भी ऑर्गन को खून नहीं जा सकता है। और उसके अंदर जो है अकस्मातिक जो है कॉन्शियसनेस लॉस हो जाता है, बेहोश हो जाता है, फेंट हो जाता है और उस तरीके से उसके अंदर दिल का दौरा पड़ता है। ये माना गया है कि 12 मिलियन मौतें जो है heart attack से होती है।
12 मिलियन मतलब तकरीबन 120 लाख लोगों में जो है मौतें जो है Heart attack से होती हैं। अब किस तरीके के रिस्क फैक्टर्स देख सकते हैं जो दिल के दौरे को और ज़्यादा ख़तरनाक बना सकती हैं? जैसे कि लोग जो सिगरेट पीते हैं, 36% लोग जो है सिगरेट का सेवन करते हैं, चाहे वो एक्टिव स्मोकिंग है या पैसिव स्मोकिंग है, वो दोनों ही जो है हानिकारक हैं। पहले तो वो लंग्स को ख़राब कर देंगे, बाद में तुम्हारे दिल को ख़राब कर देंगे और दिल का दौरा पड़ेगा। फिर मैं एक बात बताना चाहता हूँ एथलीट्स के बारे में। एथलीट्स जो स्टेरॉइड्स लेते हैं वो भी Heart attack के कारण ही मारे जाते हैं। तो इस बात को समझना बहुत ज़रूरी है कि जो स्टेरॉइड्स हैं, आजकल जो जिम में स्टेरॉइड्स दिए जा रहे हैं, सप्लीमेंट्स दिए जा रहे हैं, उससे जो है Heart attack हो रहा है। और मरने वाले जो है ये जिम के जो बॉडी बिल्डर्स हैं उनमें जो है ज़्यादा मौतें हो रही है। तो हमें देखना चाहिए कि जिम करो, एक्सरसाइज करो, योगा करो, मेडिटेशन करो, पर जो है वो सप्लीमेंटेड ना हो, वो जो है बिना सप्लीमेंट के हो। तो इस बात पे भी जो है गौर करना चाहिए। तीसरी बात ये है कि जो अल्कोहल का सेवन कर रहे हैं, शराब मदिरा का सेवन कर रहे हैं, उनमें भी जो है हार्ट अटैक्स दिखाई दे सकते हैं। तो ऐसे लोगों को हमें समझाना चाहिए कि Heart attack हो सकता है, तुम्हें जो है मदिरा का सेवन नहीं करना चाहिए। तो इस बात को भी जो है मैं आपको बता रहा हूँ। तो जो शराब पीने वाले जो मेरी वीडियो देख रहे हैं वो समझें और जो है इस चीज़ से बचें। अब शराब के बाद हम बात करते हैं कोलेस्ट्रॉल। लोग ज़्यादा हुआ बाहर का खाना पसंद करते हैं, जंक फूड खाना पसंद करते हैं, फास्ट फूड खाना पसंद करते हैं, जिसमें ये लोग तेल यूज़ करते हैं और ये जो तेल है इसमें high levels of saturated fats होते हैं और यही फैट्स जाके जो है वो अंदर ब्लॉकेज बनाते हैं और ब्लॉकेज जो है अल्टीमेटली दिल का दौरा पैदा करता है। तो इसी वास्ते हाई LDL cholesterol का जो खाना खा रहे हैं उनको खाना खाना बंद कर देना चाहिए। और एक रेस है अफ्रीकन अमेरिकन रेस, उनमें भी हार्ट अटैक्स जो है फेमिलियल प्रकार के दिखाई देते हैं, हेरिडिटरी प्रकार के हार्ट अटैक्स हो सकते हैं। तो अगर कोई शादी करता है अफ्रीकन अमेरिकन से तो उसके बच्चे में जो है Heart attack होने की संभावना ज़्यादा हो सकती है, 60 से 70% ज़्यादा हो सकती है। अब बात करते हैं कॉम्प्लिकेशंस के बारे में, किस तरीके की कॉम्प्लिकेशंस जो है दिल के दौरे के पेशेंट में हो सकती है।
Heart attack या दिल के दौरे के पेशेंट में हार्ट जो है रुक सकता है, हार्ट जो है ऐसे रुक जाएगा, काम नहीं करेगा, और काम नहीं करने के कारण जो है ब्लड जो है पूरी बॉडी के पार्ट्स को नहीं जाएगा, और ब्लड नहीं जाने की वजह से भी जो है वो फेंट हो सकता है और अल्टीमेटली वो जो है मर सकता है। तो कार्डियक फेलियर हो गया, कार्डियोजेनिक शॉक हो गया, सो ये प्रकार की कॉम्प्लिकेशन से जो है पेशेंट को बचना चाहिए। एन्यूरिज्म हो सकता है लेफ़्ट वेंट्रिकल का, एक बैलून जैसा जो है फूलना हो जाएगा लेफ़्ट वेंट्रिकल में, बैलून जैसा बन जाएगा लेफ़्ट वेंट्रिकल, और उसकी वजह से भी जो है डेथ हो सकती है। जो लोग कोकेन लेते हैं या ड्रग्स लेते हैं, मरीजुआना लेते हैं, उनमें भी हार्ट अटैक्स होने के चांसेस ज़्यादा हैं। अब बात करते हैं किस तरीके से इसको हम डायग्नोस करते हैं। तो पहले तो हमको डॉक्टर को ये चाहिए कि पहले वो पेशेंट को फुल तरीके से एग्जामिन कर ले, पूरा एग्जामिन करने के बाद हार्ट का एग्जामिन करे, उसकी आवाज़ सुने, उसकी क्या आवाज़ है, दो आवाज़ें हैं लब डब, सो वो आवाज़ें सुनने के बाद जो है वो ECG करवाने को बोले। और जैसे ही ECG होगा, ECG में मान लो कि ECG का क्राइटेरिया आ गया। अब ECG का क्राइटेरिया क्या है? मान लो कि ST elevation है, T wave में चेंज है, न्यू बंडल ब्रांच ब्लॉक है, न्यू Q wave है, ये डॉक्टर को पता रहता है। अगर ये सब दिखाई दे रहा है तो पेशेंट को जल्द से जल्द जो है एस्पिरिन और क्लोपिडोग्रेल पे रखना शुरू कर देना चाहिए। अब बात करते हैं कि मान लो कि ब्लॉकेज बना हुआ है तुम्हारी मांसपेशियों के अंदर, आर्टरी के अंदर, तो वो ब्लॉकेज जो है एंजियोग्राफी से हम पता लगाते हैं, जिसको हम बोलते हैं coronary angiography. So coronary angiography से हम उसको पता लगाएंगे और जो है उसको ट्रीट करेंगे। अगर हम राइट टाइम पे पता लगा लेते हैं तो हम राइट टाइम पे उसको ट्रीट कर सकते हैं। चेस्ट एक्सरेज भी करेंगे ये पता लगाने के लिए कि फेफड़े नॉर्मली काम कर रहे हैं, उनका सैचुरेशन ठीक है, कहीं रेस्पिरेटरी कॉम्प्रोमाइज़ तो नहीं हो गया है। सो वो लक्षण भी जो है हमको देखने हैं, तो उसके लिए जो है चेस्ट एक्सरे करना बहुत ज़रूरी है। आजकल एक नए प्रकार के स्कैन्स आ गए हैं जिसको हम बोलते हैं रेडियो न्यूक्लियाइड स्कैन्स। इस स्कैन्स में ये लोग क्या देखते हैं, मायोकार्डियल परफ्यूजन कितना हो रहा है, कितना ब्लड जो है हार्ट को जा रहा है, और उस बेस पे जो है हम पता लगाएंगे कि हार्ट में डैमेज है या नहीं।
और आखिरी बात, एकोकार्डियोग्राफी। एकोकार्डियोग्राफी सबसे इम्पॉर्टेंट है, जैसे कि डॉपलर एकोकार्डियोग्राफी हो गई या स्ट्रेस एकोकार्डियोग्राफी हो गई। इनसे भी जो है हम पता लगा सकते हैं कि ब्लॉकेज है कोरोनरी आर्टरी में या नहीं है, या हार्ट में कोई डैमेज है या नहीं है। तो ये सब बातों का विश्लेषण करने के बाद ही जो है हम बोलेंगे कि पेशेंट में Heart attack है या नहीं है। अब बात करते हैं ट्रीटमेंट की और मैनेजमेंट की, इसको किस तरीके से मैनेज किया जाए। पहले तो डाइटरी मॉडिफिकेशंस करनी चाहिए, तला हुआ खाना नहीं खाना चाहिए और फैट जो सैचुरेटेड फैट्स है उनको कम कर देना चाहिए, ट्रांस फैट्स है उनको कम कर देना चाहिए। और दूसरा जो है अल्कोहल पीना बंद कर देना चाहिए, शराब सिगरेट पीना बंद कर देना चाहिए और कंसैंगुइनस मैरिजेस नहीं होनी चाहिए। कंसैंगुइनस मतलब अपने ही अपने ब्रीड के लोगों में मैरिज नहीं करनी चाहिए, क्योंकि उससे भी जो है हार्ट अटैक्स ज़्यादा हो सकते हैं। अब बात करते हैं कि ट्रीटमेंट में क्या दिया जाए जो मैनेजमेंट में है। एस्पिरिन और क्लोपिडोग्रेल, ये दोनों ड्रग्स हमको शुरू कर देने चाहिए पेशेंट के अंदर। एस्पिरिन 325 mg, clopidogrel 75 mg, ये दोनों ड्रग्स जो शुरू कर देने चाहिए। और ये अनुमान लगाया गया है कि ये दो ड्रग्स देने से जो मरने का रेट है, जो डेथ रेट है, मोर्टेलिटी रेट है, वो बहुत कम हो जाता है। इसके साथ साथ हम दूसरे ड्रग्स they सकते हैं, जैसे कि एसी इनहिबिटर हो गया, बीटा ब्लॉकर हो गया, अल्डोस्टेरोन एंटागनिस्ट हो गए। ये ड्रग्स भी जो है इनके साथ हमको देने हैं और इससे जो है उनका जो मोर्टेलिटी रेट है, जो डेथ रेट है और जो हॉस्पिटलाइजेशन का रेट है वो कम हो जाएगा। पेशेंट्स जो हार्ट के दर्द से परेशान हैं उनमें मॉर्फिन या नाइट्रोग्लिसरीन देनी बहुत आवश्यक ज़रूरत है और इनके अंदर जल्द से जल्द पीसीआई प्रोसीजर करना चाहिए। पीसीआई प्रोसीजर क्या है? इसको हम बोलते हैं परक्यूटेनियस कोरोनरी इंटरवेंशन प्रोसीजर। ये जैसे ही पेशेंट का पता चले कि Heart attack है, उसमें पीसीआई प्रोसीजर करना चाहिए। और हमको जो है सीरम ट्रोपोनिन के लेवल्स भी मॉनिटर करने पड़ेंगे कि अगर इनमें सीरम ट्रोपोनिन लेवल्स ज़्यादा है तो वो हमको हर समय मॉनिटर करते रहना चाहिए।
अब बात करते हैं प्रिवेंशन की, किस तरीके से दिल के दौरे को बच सकते हैं, कैसे पेशेंट्स बच सकते हैं। तो एक्सरसाइज करिए 15 मिनट के लिए, अल्कोहल स्टॉप कर दीजिए, स्मोकिंग स्टॉप कर दीजिए, डाइट जो है सिंपल डाइट लीजिए, डाइट में फाइबर ज़्यादा लीजिए, कोलेस्ट्रॉल कम कर दीजिए और डाइट में होल ग्रेन स्टार्च मतलब जैसे आलू हो गया, कार्बोहाइड्रेट्स हो गए, वो आप ज़्यादा ले सकते हैं। और रिहैबिलिटेशन प्रोग्राम्स करने चाहिए। रिहैबिलिटेशन प्रोग्राम्स मतलब डाइट को मैनेज करना आना चाहिए, स्ट्रेस को मैनेज करना आना चाहिए और सेक्सुअल ड्राइव को मैनेज करना आना चाहिए। सो इन सब चीज़ों को अगर हम मैनेज करते हैं, लाइफस्टाइल मॉडिफाई कर लेते हैं, तो जो है हम Heart attack से बच सकते हैं। अब जो लोग Heart attack से पीड़ित हैं वो जो है स्टैटिन्स लेते हैं और वाइमाडा चैनल SR 90 mg जैसे ड्रग्स लेते हैं, तो उन सब से जो है बचा जा सकता है अगर हम अपनी लाइफ को सिंपल तौर पे जिएं और उसकी महत्वता को समझें कि किस तरीके से हमको चलना है और इस बीमारी से बचें। आज के लिए इतना ही मैं बताऊंगा Heart attack के बारे में। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।